Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. मैं सभी हमारे दर्शकों का स्वागत करता हूं। मेरा नाम है Lokesh Khandelwal sir and I have qualified Madhya Pradesh grade 1 examination with rank 10 in various examinations across India. So ये grade 1 एंड 2 का फिजिक्स का सिलेबस यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं और आप लोगों का रिस्पॉन्स बताएगा कि इस बैच को हम कितनी ऊंचाई पर लेकर के जाएंगे। अगर हमारे ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर आप जो हैं मैसेज करिए और उस पर हम आपको ऐड करेंगे। चलिए तो देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक की। पहला सवाल उठाते हैं। देखिए यहाँ पर मोशन का सवाल है, तो हम हर एक लेवल की क्लास देंगे, बेसिक लेवल की, एडवांस लेवल की और ऐसा भी कि प्रैक्टिस सेशंस भी आपके लिए कराएंगे। सब जो भी आपको चाहिए हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करिए। So starting with the first question, here we have कि कमल ने 4000 किलोमीटर जो उसकी पूरी यात्रा का टू फिफ्थ पार्ट है, दो बटे पाँच भाग है, हवाई जहाज से तय किया। तो देखिए यहाँ पर मान लीजिए आपको पूरी दूरी पता नहीं है, सो पूरी दूरी आप x मान लीजिए। सो x का टू बाई फाइव पार्ट कितना है, दैट इज 4000 किलोमीटर। तो आपको जो दो x की जो दूरी दी गई है आपको 4000 किलोमीटर दूरी दी गई है, that is two by fifth part. So यहाँ से टोटल डिस्टेंस आप निकाल लीजिए। तो देखिए थोड़ा सा जल्दी करेंगे, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कोशिश करिए कि जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस हो जाए। तो x equal to ten thousand kilometre आपके पास आ चुका है। ओके, दो बटे पाँच भाग जो उसकी टोटल डिस्टेंस है, इसमें से जो आपके पास 4000 किलोमीटर है वो कौन सा भाग है आपका, हवाई जहाज वाला भाग। मतलब एक्स एरोप्लेन जो है उसने कितना किलोमीटर ट्रेवल किया है, 4000 किलोमीटर। अब आपके पास कितना बच गया है, 6000 किलोमीटर में शेष यात्रा का 90% पार्ट। तो आप जो है वो किससे चल रहा है, ट्रेन से। So X train is equal to बची हुई यात्रा कितनी है, सिक्स सिक्स थाउजेंड का 90%, ninety upon hundred. So you will have how much, दो zero cancel, five four double zero kilometre. And इसके बाद जो बच जाता है वो पार्ट कहता है एरोप्लेन से। तो आपके पास कितना बच गया टोटल, देखिए 6000 चलना था तो 5400 इस्तेमाल कर दिया। So you have left with 600 kilometre आपके पास बच चुका है। कह रहा है यदि कार 12 घंटे तक चली हो तो गति ज्ञात करना है। तो आपको गति निकालना है, तो गति स्पीड इक्वल टू होता है दूरी बटे समय, distance upon time in English. Comment कीजिएगा जिस लैंग्वेज में आपको वीडियोस चाहिए हो। तो डिस्टेंस आपके पास कितनी है, डिस्टेंस आपके पास है 600 किलोमीटर, ओके, और 12 घंटे, तो ये चला गया अपने पास कितना, 50 किलोमीटर पर आवर। तो आंसर कितना होगा, 50 kilometre per hour is your correct answer.
Okay, so correct answer is 50 kilometre per hour. चलिए मित्रों अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है कि एक छात्र पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विद्यालय जाता है, तब सही समय पर पहुँचता है, लेकिन जब वह आठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है तो बारह मिनट पहले पहुँच जाता है, तो उसके विद्यालय की दूरी आपको बताना है। देखिए यहाँ पे चाल पता नहीं है तो चाल को आप मान लीजिए कि चाल, उसकी दूरी जो है, सॉरी दूरी पता नहीं है तो दूरी को मान लीजिए कि दूरी जो है वो एक्स किलोमीटर है, ओके, क्योंकि सारी चीज़ें किलोमीटर में है। तो फिजिक्स में भौतिक राशियों का यूनिट्स का जरूर ध्यान रखिएगा, इकाइयों का। तो पहला समय बराबर दूरी बटे समय, तो x upon five x kilometre, समय बराबर होता है कितना, दूरी बटे वेग या दूरी बटे चाल। तो समय बराबर दूरी बटे चाल का कंसेप्ट यूज कीजिए, फॉर्मूला लिख लीजिए। समय जो होता है वो होता है दूरी बटे चाल, ये तो ये चीज़ यहाँ पर इस्तेमाल हुई है। तो पहला समय टी वन मान लीजिए कितना हो गया, दूरी है एक्स और चाल है पाँच, एक्स अपॉन पाँच आवर. दूसरा समय निकालना है, देखिए दूसरे समय में उसकी गति बढ़ गई है तो एक्स दूरी अपॉन समय है, समय बराबर दूरी बटे चाल, वेग बढ़ गया है तो एक्स बटे आठ आ गया है। अब देखिए ज़्यादा समय कौन सा होगा, समय ज़्यादा वो लगेगा, यहीं पर गलती होती विद्यार्थियों से, समय ज़्यादा वो लगेगा जिसमें चाल कम रही होगी, मतलब गाड़ी कम स्पीड चलेगी तो समय ज़्यादा लेगी, तो ये वाला समय ज़्यादा वाला है और ये वाला समय जो है एक कम वाला है। तो ज़्यादा समय में से कम समय का अंतर जो आएगा वो कितना आ रहा, बारह मिनट दिया हुआ, बारह मिनट पहले वो विद्यालय पहुंच जाता है, बारह मिनट, ओके। तो बारह मिनट ज़्यादा और कम समय का अंतर है, मिनट को घंटे में बदल दिए तो बारह बटे साठ बराबर एक बटे पाँच, इसको हल कर दिया तो अपने पास आंसर आ गया एट बाई थ्री। तो ये हमारे पास हल करके two raise to two by three kilometre answer आ चुका है। दोस्तों अगला सवाल देखिए, यहाँ पे कह रहा महेश एक निश्चित दूरी चौरासी मिनट में तय करता है, उस दूरी का चार बटे पाँच भाग छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है और वह चला जाता है तथा शेष दूरी वह दो किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करता है, तो वह दूरी क्या है। देखिए यहाँ पर सवाल में जो दिया है आपको समय दिया गया है कि जो महेश है ये जो टोटल समय है, ओके, टोटल समय चौरासी मिनट में तय करता है, तो ये टोटल समय हो गया चौरासी मिनट को हमने घंटों में बदल दिया तो चौरासी बटे साठ, और ये कितना है हमारे पास में, दूरी मान लिया हमने x है, तो कुल दूरी अगर हमारे पास x है तो कुल दूरी x के दो भाग बटेंगे, एक x का बटेगा फोर बाई फाइव एक्स और एक बटेगा कितना, वन बाई फाइव एक्स। मतलब टोटल पाँच हिस्सों में से चार हिस्से अगर एक जगह गए तो एक हिस्से एक जगह गए, तो एक जगह बनेगा एक्स बाई फाइव और एक जगह बनेगा फोर एक्स बाई फाइव। तो फोर एक्स बाई फाइव समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, तो दूरी तो दी है फोर एक्स बाई फाइव, चाल है सिक्स किलोमीटर पर आवर, और ऊपर कितना है आपके पास एक्स बाई फाइव और दूरी कितनी है अपने पास, सॉरी चाल कितनी है, दो किलोमीटर पर आवर। तो इसको हल करते हैं, ये हो जाएगा अपने पास फोर एक्स बाई थर्टी और ये हो जाएगा एक्स बाई टेन। एलसीएम ले लिया तो कितना आ गया, सिक्सटी आ गया है, ये भी सिक्सटी हो गया, सिक्सटी से sixty cancel, four x equal to eighty four, तो answer x equal to six kilometre per hour, मतलब यहाँ पर जो चाल होगी वो कितनी होगी, सिक्स किलोमीटर पर आवर होगी।